Hello everyone, welcome to Lakshya Airforce. ये है अपनी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की सीरीज़ का पार्ट सेवन। इस सीरीज़ में हम वो सभी क्वेश्चंस देखेंगे फिजिक्स के जो पिछले पाँच सालों में airforce और नेवी के एग्जाम्स में पूछे गए। फर्स्ट क्वेश्चन है कि कुछ दूरी पर रखे थे दो पॉइंट चार्ज, क्या किया गया, एयर को रिप्लेस कर दिया गया केरोसिन ऑयल से, एयर के स्थान पे केरोसिन ऑयल रख दिया गया, तो उन पॉइंट चार्ज के बीच में जो फोर्स होगा वो क्या होगा, डिक्रीज़ हो जाएगा या इंक्रीज़ होगा या इक्वल रहेगा या फिर जीरो हो जाएगा। तो ध्यान से समझना, इस क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस बन सकते हैं वो सभी मैं आपको अभी समझाने वाला हूँ। तो देखो, बेसिकली जो फोर्स होता है दो पॉइंट चार्ज का वो क्या होता है, वन अपॉन कूलाम का नियम सबको पता होगा, four pi epsilon naught K Q one Q two बटे आर स्क्वायर. यानी कि हम यहाँ पे ऑब्जर्व अगर करें तो वही दो पॉइंट चार्ज हैं, तो ये सारी चीज़ें कांस्टेंट है, डिस्टेंस भी कांस्टेंट है और ये वन ये भी कांस्टेंट है, तो केवल जो अफेक्ट करेगा वो के डायलैक्ट्रिक जो परावैद्युतांक होता है, जो फोर्स होता है वो उसके व्युत्क्रमानुपाती इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। ये बात आप अपने जहन में कहीं पे सेव कर लेना, क्योंकि इससे कितने तरीके के क्वेश्चन बन सकते हैं आपको इसका आइडिया अभी हो जाएगा। देखो, जो फोर्स होता है वो डायलैक्ट्रिक यानी कि परावैद्युतांक के व्युत्क्रमानुपाती होता है। दूसरी बात अब आप मेरी ये सुनो कि जो के होता है वो वायु और निर्वात के लिए एक होता है और सब और कुछ भी मीडियम रहेगा उसके लिए ऑलवेज एक से बड़ा होगा। जो ये के होता है इसका मान जीरो नहीं हो सकता या एक से छोटा नहीं हो सकता, ठीक है। केवल वायु के लिए एक होता है, बाकी सबके लिए एक से बड़ा होता है, ठीक है। जैसे कांच के लिए छः होता है और जितने भी मेटल्स होते हैं धातु उनके लिए अनंत होता है, ठीक है। फिलहाल हमें ये समझना है कि जब एयर थी, एयर के बाद अगर हमने केरोसिन ऑयल रख दिया यानी कि जो के है वो बढ़ा है, के का मान वायु के अलावा सबके लिए अधिक होता है और के का मान अगर बढ़ा है तो फोर्स उसके इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो के अगर बढ़ा है तो फोर्स ऑब्वियसली घटेगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर तो हो गया डिक्रीज होगा, लेकिन बात इसी क्वेश्चन पे ख़त्म नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अब क्वेश्चन कितने तरीके से बन सकता है। ये आंसर जीरो भी हो सकता था अगर आपसे क्वेश्चन में कहा जाए कि कुछ दूरी पे दो पॉइंट चार्ज रखे थे, एयर के स्थान पे हमने क्या किया, धात्विक कोई मेटल रख दी, जैसे तांबा हो गया या कोई भी, वो यहाँ पे स्पेशल ये नहीं बताएगा कि हमने जिसका के अनंत है वो रख दिया, वो ऐसे कहेगा कोई धात्विक प्लेट रख दें। अब आपने देखा कि फोर्स जो था वो इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल था एक बट्टे के के, ठीक है। अब मैं आप ये चीज़ भी दिमाग में याद रखना कि मेटल्स के लिए जो के होता है, जैसे पीतल हो गया तो उसके लिए के अनंत होगा, तो अगर एक बटे अनंत करेंगे तो कोई अगर संख्या है उसके नीचे इनफाइनाइट से डिवाइड करेंगे तो जीरो हो जाता है। यानी कि अगर केरोसिन तेल की जगह पे कोई धात्विक प्लेट रख देता, जैसे पीतल रख देता, तो फिर आवेशों के बीच में जो फोर्स हो जाता वो कितना हो जाता, जीरो हो जाता। सेकंड टाइप का और थोड़ा अच्छा क्वेश्चन अगर बनाएगा तो इस तरह से कहेगा कि एफ वन और एफ टू का कोई रेशियो दे देगा, कोई दो फोर्स हैं दो पॉइंट चार्ज के बीच में, तो उनका रेशियो निकलवाएगा। अगर पहले क्या करें, उसके कहेगा कि के बराबर छः का हमने एक कांच की प्लेट रख दी, के बराबर छः की एक कांच की प्लेट रख दी, तो आपको ये दिमाग में रखना है कि एफ वन बटे एफ टू अब आपको लगा देना है के टू बटे के वन, क्योंकि इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, डायलैक्ट्रिक के। ये तो रही बात इस क्वेश्चन से रिलेटेड। अब मैं आपको एक बात बताऊं, जैसे हमने देखा कूलाम्ब, यहाँ पे जो कूलाम्ब का नियम हमने देखा, तो कूलाम्ब से रिलेटेड एक बात आप याद रखना कि एक कूल, कूलाम्ब क्या होता है, चार्ज का एम के एस मात्रक होता है।
एम के एस में सारी चीज़ें जो होती हैं, मास होगा वो जो एम के एस में होता है, जो डिस्टेंस होगी वो मीटर में होगी, मास होगा वो किलोग्राम में होगा और टाइम सेकंड में होगा। एक होता है सी जी एस, सी जी एस में जो होता है ये सेंटीमीटर में होता है और ये ग्राम में होता है मास, और जो टाइम होता है वो सेकंड में ही होता है। एक होता है F P S, foot pound second, ये फुट ये पाउंड और सेकंड। अभी एक airforce में क्वेश्चन पूछा गया था कि ऐसा कौन सा चार ऑप्शन थे, एक था किलोग्राम, एक था मीटर या लंबाई, कहा था ऐसा कौन सी चीज़ है इन चारों में से जो सभी मात्रकों में समान रहती है। आप देख रहे हो ये मास था, जैसे ये मीटर था ये सेंटीमीटर हो गया था, इधर फुट हो गया था, ये किलोग्राम था ये ग्राम हो गया था, ये कुछ हो गया। लेकिन आप देख रहे हो उस टाइम का इसमें भी सेकंड है, टाइम का इसमें भी सेकंड है, एक टाइम का इसमें भी सेकंड है। तो एक क्वेश्चन बना था कि कौन सा परिवर्तित नहीं होता है, तो समय एक ऐसा है जो तीनों पद्धतियों में वही रहता है, समय का सेकंड ही रहेगा मात्रक। एक तो रही बात ये। दूसरी बात हमने अभी आपको बताया, चार्ज की बात करी, कूलाम का नियम पढ़ा, तो एक कूलाम जो होता है वो उसका सी जी एस मात्रक एम के एस होता है। तो एक कूलाम बराबर जो होता है, एक कूलाम बराबर होता है तीन गुणा दस की घात नौ स्टेट कूलाम, ठीक है। ये airforce नेवी में क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। इसको ऐसे भी पूछा जा सकता है, अगर एक स्टेट कूलाम पूछे कितने कूलाम होते हैं तो हो जाएंगे एक बटे तीन गुणा दस की घात माइनस नौ। लेकिन अगर ऐसे ऑप्शन में नहीं है तो जब इसको डिवाइड करोगे तो पॉइंट थ्री थ्री आएगा into ten to the power nine minus nine, और जब इधर पॉइंट ले जाएंगे तो three point three into ten to the power minus दस, ये क्या हो जाएगा कूलाम। अगर पूछा जाए एक कूलाम में कितने स्टेट कूलाम होते हैं तो ये, अगर पूछा जाए एक स्टेट कूलाम में कितने कूलाम होते हैं तो आंसर हमारा ये हो जाएगा, ठीक है। जो बातें मैं आपको इसके साथ साथ बता रहा हूँ इनको आप ज़रूर, जैसे पूछा जाए कि जल का, जल के लिए डाइलेक्ट्रिक का मान कितना होता है तो 80 होता है, ठीक है। इस फैक्ट को तरह से अभी अगर याद रख। और एक क्वेश्चन मुझे और याद आ रहा है जो अभी airforce में ही पूछा गया था, आप ध्यान से बस समझना, मैंने टाइप नहीं किया है, कि एक दो माइक्रो कूलम का चार्ज था, एक माइनस दो माइक्रो कूलम का चार्ज था, ठीक है। माइक्रो कूलम, ये माइक्रो कूलम के दो चार्ज थे, उनके बीच में जो अट्रैक्टिव फोर्स, अब ये प्लस है ये माइनस है तो ऑब्वियसली अट्रैक्टिव फोर्स लगेगा, तो उनके बीच में जो अट्रैक्टिव फोर्स लग रहा था वो 10 न्यूटन का लग रहा था, ठीक है। अब क्वेश्चन में ऐसे कहा जाएगा कि दो पॉइंट चार्ज थे, एक, एक पे दो माइक्रो कूलम था, एक पे माइनस दो माइक्रो कूलम, उन पे 10 न्यूटन का आकर्षक बल लग रहा था। अगर उनको क्या किया गया, उनको एक बार पास ले आया गया, उनको स्पर्श कराया गया एक दूसरे से, और फिर उसके बाद उतनी ही दूरी पे रख दिया जाए, स्पर्श कराने के बाद उतनी ही दूरी पे रख दिया जाए, तो पूछा जाएगा अब उनके बीच में कितना अट्रैक्शन फोर्स लगेगा। तो मेरे भाई ये क्वेश्चन airforce ने पूछा है पास्ट में, आगे भी पूछा जा सकता है। अगर दो पॉइंट चार्ज थे, एक पे प्लस था एक पे माइनस था, सेम चार्ज था, जब उनको एक बार स्पर्श कराया गया होगा तो ये दो और ये माइनस का दो, जो रिजल्टेंट फोर्स है वो जीरो हो जाएगा। तो स्पर्श कराने के बाद क्या रहेगा कि उनके बीच में जो नया फोर्स होगा वो जीरो हो जाएगा। एक इलेक्ट्रॉन एक इलेक्ट्रिक फील्ड में एंटर करता है, परपेंडिकुलर लंबवत एंटर करता है, तो उसका गमन का पथ कैसा होगा?
अब देखो, कल का वीडियो या परसों के वीडियो मैंने मैग्नेटिक फील्ड वाली बातें बताई थी दो, और आज बताऊंगा दो बातें इलेक्ट्रिक फील्ड की, और मैं आशा करता हूँ कि आप लोग लिख रहे हो इन पॉइंट्स को। अगर एक इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रिक फील्ड में लंबवत प्रवेश करता है तो उसका पाथ कैसा होगा? हाइपरबोल, परवलयाकार होगा। कैसा होगा? पैराबोलिक। इसको याद रखना, दो, दो फैक्ट बताऊं, दोनों को एक साथ मेमोराइज करने में आपको हेल्प हो जाएगी। आप याद करो जब मैंने बताया था टाइम पीरियड जो होता है वो क्या होता है, T two pi under root L बटे जी। मैंने आपको परसों ही शायद ये बात समझाई थी कि अगर पूछा जाए कि एक सरल लोलक के आवर्तकाल और उसकी लंबाई में कैसा पाथ होता है तो परवलयाकार ही था। ठीक है, तो ये दोनों आप याद रखना। अगर एक इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रिक फील्ड में लंबवत प्रवेश करता है तो परवलयाकार, लेकिन अगर पैरेलल इंटर करता है, जो कि कम पूछा जाता है, अगर जिस क्षेत्र में इलेक्ट्रिक फील्ड है उसके समांतर अगर प्रवेश करेगा तो उसका पथ एक स्ट्रेट लाइन होगा, एक सीधी रेखा में होगा। लेकिन उससे ये पथ ना पूछ के उस केस में ये पूछा जाएगा अगर समांतर प्रवेश करता है तो उसकी काइनेटिक एनर्जी डिक्रीज हो जाती है इनिशियली, और वो इनिशियली ही पूछी जाती है। चाहे वेलोसिटी पूछे तो उसका जो इलेक्ट्रॉन का वेलोसिटी होगा वो पहले डिक्रीज होता है, वो अलग बात है, बाद में इंक्रीज होता है। बाकी जो फैक्ट पूछा जाता है वो मैं आपको बता रहा हूँ। ठीक है, अब ये दो फैक्ट इसके और मैग्नेटिक वाले भी रिवाइज कर लो। अगर चुंबकीय क्षेत्र में लंबवत प्रवेश करता था तो वृत्ताकार हो जाता। अगर मैग्नेटिक फील्ड में एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में एक इलेक्ट्रॉन परपेंडिकुलर एंटर करता था तो सर्कुलर। ले, लेकिन अगर वो मैग्नेटिक फील्ड में किसी एंगल पे, किसी एक्यूट एंगल पे एंटर करता था तो हेलिकल पथ हो जाता था, कुंडलिनी के आकार का हो जाता था। ये बात मैंने बताई है किसकी, मैग्नेटिक फील्ड वाली, आपको रिवाइज कराने के लिए। इस क्वेश्चन पे मोस्ट इंपॉर्टेंट लिख लेना, मोस्ट मोस्ट का स्क्वायर क्यूब जितना भी लिख पाओ, क्योंकि इससे पहले जो पेपर हुआ है उसमें पूछा गया है एक तार को एल साइज में बेंड कर दें तो नया मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट क्या हुआ। अब इस क्वेश्चन में क्या है, उसको एल साइज में ना करके सेमी सर्कल में बेंड किया गया है। तो क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, फिर ध्यान से समझना। एक एल लेंथ का स्टील का वायर था जिसका इनिशियली जो मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट था वो एम था। अगर उसको सेमी सर्कल मोड़ दिया जाए तो नया क्या होगा। तो देखो समझना, पहले क्या था मैं विजुअलाइज करा दूँ। एक ए, ये एल लेंथ का एक मैंने बना लिया, यहाँ इसका एम पोलर स्ट्रेंथ, इसका एम एम एल डिस्टेंस थी। तो यहाँ पे अगर हम इसका चुंबकीय आघूर्ण देखें तो क्या हो जाएगा, पोलर स्ट्रेंथ इंटू दूरी एम एल। लेकिन अब क्या है कि अब सेमी सर्कल बना दिया है, और अगर सेमी सर्कल बना दिया है तो ये यहाँ पे पोलर स्ट्रेंथ तो एम और एम ही है, इंटू बीच की दूरी क्या हो जाएगी, रेडियस ये आर और ये रेडियस are, यानी कि बीच की डिस्टेंस डायमीटर ही तो होगी, यानी कि बीच की डिस्टेंस अब की बार टू are हो गई। मेरा आंसर आ गया। लेकिन अब देख रहे हैं कि आंसर में, में आर तो है ही नहीं, यानी कि जो आंसर लाने हैं आर को रिप्लेस करना है लेंथ में। तो जो लेंथ है वायर की वो क्या है, जो लेंथ है वायर की वो उसका सरकमफेरेंस ही तो है। सरकमफेरेंस क्या होता है, पाई आर. सेमी सर्कल का सम, पूरा सर्कल का होता है टू पाई आर, लेकिन सेमी सर्कल है तो पाई आर हो जाएगा, यानी कि जो पाई आर है वही तो लेंथ है। अगर पाई आर लेंथ है तो हम आर को रिप्लेस कर सकते हैं एल बटे पाई से, तो हम यहाँ पे आर को रिप्लेस कर देंगे M into two into R को रिप्लेस कर सकते हैं एल बटे पाई से।
अब देखो एम और एल, ये एम और एल की जगह पे हम इनिशियली वाला एम लिख सकते हैं, यानी कि एम इंटू टू बचा ऊपर बटे पाई, यानी कि जो नया मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट हो जाएगा वो हो जाएगा टू एम बटे पाई। थोड़ा टफ था लेकिन अगर समझा होगा ध्यान से तो टू एम बटे पाई समझ में आ गया होगा। बाकी फ़ोन की स्क्रीन पे इतना अच्छा नहीं कर पाता हूँ, लेकिन फिर भी कोशिश है मेरी कि अगर अब इसको आप रट लेते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, अब आप इसको रट लेना, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन जो पूछा गया था इस बार वो ये था कि एक वायर था, सिमिलरली क्वेश्चन था, लेकिन उसको सेमी सर्कल में ना बेंड करके एल साइज में बेंड किया गया था। तो एल साइज में बेंड किया गया तो लेंथ आधी आधी हो जाएंगी, यानी कि L by two L by two हो जाएंगी। तो यहाँ पे अगर हम देखें रिजल्टेंट जो लेंथ होगी वो कितनी होगी, अगर इसका पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे तो वो एल बटे रूट दो आएगी। कैसे निकालेंगे, L square by four plus L कर्ण वर्ग बराबर क्या होता है, लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, तो two L square by four हो जाएगी। जब two L square by four हो जाएगी तो दो से कट हो जाएगा, तो फाइनली एल बटे रूट दो आएगी। तो एल बटे रूट दो आएगी। तो अब की बार जो अगर इस एल साइज में बेंड करते हैं तो एम इंटू रूट अब की लेंथ रखेंगे तो इतनी रखेंगे तो इनिशियली का बटे रूट दो हो जाता है। यानी कि अगर इनिशियली एम था, कहेगा कि इनिशियली एम था तो एल साइज में मोड़ दिया गया तो ऑप्शन देगा टू एम होगा या एम बटे रूट दो होगा या थ्री एम होगा, तो एम बटे रूट दो हो जाएगा अगर एल साइज में बेंड करेंगे। अगर आपसे एक ये क्वेश्चन भी नेवी में शायद पूछा गया था कि अगर एक लूप है, वृत्ताकार लूप है, उसका इनिशियली एम था, अगर उसकी त्रिज्या आधी कर दी जाए, रेडियस जो है उसकी हाफ कर दी जाए तो नया क्या होगा मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट। और अगर रेड, अब इसके लिए आप याद रखना एम इज इक्वल टू क्या होता है, एम जो होता है मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट होता है वो होता है ए, एरिया के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है वो मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट। अब इस फैक्ट को याद रखना, एरिया के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। अगर लूप का रेडियस आधी करी गई है, एरिया होता क्या है, एरिया होता है पाई आर स्क्वायर, और पाई आर स्क्वायर अब रेडियस आधी करी गई है तो एक बटे दो का स्क्वायर करेंगे तो वो क्या हो जाएगा, वन फोर्थ हो जाएगा, यानी कि एम बाई फोर आप ऑप्शन देख लेना, वो लगा देना इस क्वेश्चन के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। और ये पॉइंट को लिखते जरूर चलना, मेरा ये दस पंद्रह मिनट का वीडियो आप आधा घंटा में देखो, इसको बीस बार पॉज करना पड़े it's okay, लेकिन हर फैक्ट आप अपनी नोटबुक में लिख लेना। अभी मैं लास्ट में आपको एक दिखाऊंगा, एक बच्चे ने कल मुझे फोटो भेजी थी व्हाट्सअप पे, मतलब मेरा दिल गार्डन गार्डन हो गया भाई, उसने कितने अच्छे से मेरे वीडियो से नोट्स बना नोट्स बनाए हैं कल वाले वीडियो से, मैं आपको भी लास्ट में शो कराऊंगा। बाहु प्रिज्म है, इक्विलेटरल प्रिज्म है, वो उसके कांच का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है वो अंडर रूट तीन है, तो उसका अल्पतम विचलन डेविएशन एंगल जो होगा वो क्या होगा। देखो इस क्वेश्चन के साथ मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ, एक फॉर्मूला कह सकते हो। अगर refractive index cot A by two है, ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो जो अल्पतम विचलन होता है वो होता है एक सौ अस्सी माइनस टू इंटू प्रिज्म कोण। ये फॉर्मूला आपने शायद अब तक ना पढ़ा हो, लेकिन आज आप इसको लिख लो कहीं, क्योंकि ये एनडीए के एग्जाम में पूछा गया था।
अगर refractive index cot A by two है तो ये जो होता है ये डेविएशन होता है। और क्वेश्चन ऐसे था कि एक प्रिज्म का जो प्रिज्म कोण था वो ए था, अगर अपवर्तनांक उसका कॉट ए बाई टू हो तो अल्पतम विचलन कोण क्या होगा। ऑप्शन थे एक सौ अस्सी माइनस थ्री ए, एक सौ अस्सी प्लस टू ए, एक सौ अस्सी minus two A, ninety minus A, ऐसे कुछ ऑप्शन थे। तो ये एक सौ अस्सी माइनस टू ए, ठीक है। वैसे इसको आप कैसे करते हो मुझे नहीं पता है, लेकिन यहाँ पे एक ग्लिम्स देखो। अब ये क्वेश्चन आप शायद याद भी रखोगे। एक समबाहु त्रिभुज है, उसके प्रिज्म का अपवर्तनांक रूट तीन है। तो अगर आप देखो समबाहु है तो उसका सभी कोण कितने होंगे, एक इक्विलेटरल ट्रायंगल का ईच एंड एवरी एंगल जो होता है वो साठ अंश का होता है। कितने का होता है, साठ अंश का होता है। मेरी बात ध्यान से समझने की कोशिश करना। तो ए का मान इनडायरेक्टली दिया है इन्होंने, प्रिज्म कोण का मान इन्होंने साठ डिग्री दिया है। साठ डिग्री अगर दिया है तो अगर हम बेटा कॉट ए बाई टू निकालें, यानी कि कॉट साठ बटे दो निकालेंगे तो कॉट तीस आएगा। कॉट तीस का मतलब होता है अंडर रूट तीन, जो कि टेन साठ का मान होता है, वही कॉट तीस का होता है। तो ये इनडायरेक्टली जो ये रूट तीन है, ये जो है वो कॉट ए बाई टू ही तो है। और अगर कॉट ए बाई टू है तो इसका आंसर सीधा एक सौ अस्सी माइनस टू ए हो जाएगा। एक सौ अस्सी माइनस टू इंटू प्रिज्म कोण का मान ए है, ए का मान साठ है, तो साठ दूनी एक सौ बीस, तो एक सौ अस्सी माइनस एक सौ बीस यानी कि इसका आंसर कितना हो जाएगा साठ। बहुत बच्चे याद किए रहते हैं, इसको याद कर लो ये तो कोई गलत नहीं है, साठ होता है। लेकिन जो एक और मैंने इसका तरीका बताया है वो भी याद रखना, क्योंकि शायद वो क्वेश्चन थोड़ा हाई लेवल क्वेश्चन आ गया तो आप छोड़ना नहीं, ठीक है। अब इस चैप्टर से मैं दो तीन बातें और आपको बता देना चाहता हूँ। एक पहली बात, एक फॉर्मूला आप ये रेयर याद रख पाते हैं लड़के, ये याद रखना कि जो मिनिमम डेविएशन होता है वो होता है टू आई माइनस ए। ये मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि हो सकता है आपसे एक डायरेक्ट ये जो मैं बता रहा हूँ उन बातों को लिख लिया करो। आपसे कोई कह दे कि अपवर्तन कोण जो है साठ डिग्री है, ठीक है, एक किरण है जो वो पचास पे जो है आपतित होती है, तो अल्पतम विचलन बताओ। एक का प्रिज्म कोण दिया था साठ डिग्री और आपतन कोण दिया था पचास डिग्री, आपसे डायरेक्ट पूछ दिया विचलन कोण, तो कैसे निकालोगे, डायरेक्ट फॉर्मूला रख दो, टू इंटू आपतन कोण, आपतन कोण है पचास तो सौ, सौ माइनस ए का मान साठ, तो कितना आंसर आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा चालीस डिग्री। तो इसी तरह से मैं आपको बताना, ये सबको फॉर्मूला याद होगा ही होगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। एन बराबर जो होता है वो होता है sine A plus deviation angle बटे दो बटे साइन ए बटे दो। ये फॉर्मूला हर बच्चे को याद होता है, फिर भी क्वेश्चन गलत कर देते हो। अभी मान लो मैं आपसे एक क्वेश्चन करता हूँ, मान लो मैं क्वेश्चन करता हूँ कि एक जो साठ डिग्री है उसका प्रिज्म कोण, ठीक है, और विचलन कोण है वो तीस डिग्री है, अल्पतम विचलन कोण तीस डिग्री है, तो आपतन कोण बताओ, तो क्या बताओ, आपतन कोण बताओ। तो आप क्या करो, ये जो है ये, ये आपतन कोण होता है, ये चीज़ मैं बार बार कहता हूँ, ऊपर वाला होता है आपतन कोण। तो आपतन कोण क्या होता है, ए प्लस डेल्टा एम बटे दो, ए का मान था साठ प्लस डेल्टा एम मतलब अपवर्तन डेविएशन था तीस बटे दो, तो आपतन कोण क्या हो जाएगा नब्बे बटे दो यानी कि पैंतालीस। इसी सवाल में कह देता अपवर्तन कोण बताओ, तो अपवर्तन कोण ये होता है ए बाई टू, यानी कि सीधा सीधा प्रिज्म कोण का अगर आधा कर दोगे तो वो अपवर्तन कोण हो जाएगा, ठीक है।
देखो मैंने अभी कहा था कि लास्ट में मैं आपको कुछ दिखाऊंगा, तो ये उनके लिए भी है जो कहते हैं sir number of questions increase करो या लैंग्वेज जिनके लिए मैटर करती है। देखो वो सारे क्वेश्चन इंग्लिश में भी थे, लेकिन बच्चे ने देखो उस वीडियो से, कल के वीडियो वाले ये सारे नोट्स हैं जो उसने व्हाट्सएप पे भेजे हैं, उसने लिखा है क्लास टेन अब आप देख सकते हो कि कितने क्वेश्चन उसने एक क्वेश्चन से बनाए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन से seven question, I think eight question उसने बना के लिखे। आप देख सकते हो ये सारे जो क्वेश्चन है वो मैंने कल कराए थे, जो बातें मैंने बताई थी, जैसे ये क्वेश्चन मैंने इंक्लूड नहीं किया था कि प्रोटॉन को प्रोटॉन के पास ले आते हैं तो क्या होता है और प्रोटॉन को इलेक्ट्रॉन के पास ले आते हैं तो घटती है पोटेंशियल और तब इस केस में बढ़ती है। तो जो मैंने बोला था वो भी उसने लिखा है। तो आप बताओ कि ये डिजर्व करेगा सिलेक्शन या फिर वो जो बेड पे लेट के ये वाला मैंने क्वेश्चन कराया था उसने पूरा अच्छे से लिखा है। या अब ये आप लोग खुद डिसाइड करो कि कौन किसका सिलेक्शन पहले होना चाहिए। जो बच्चा केवल मेरी बातों को एक मूवी की तरह देख रहा है, नो डाउट वो भी उसकी भी फिजिक्स इन्हेंस होगी, लेकिन जो ये इसलिए मैं आपको दे रहा हूँ कि थोड़ा मोटिवेशन आपको मिले, नोट्स बनाना स्टार्ट कर दो। लेकिन जिस दिन अब इस बच्चे का कुछ एक, एक महीने के बाद ये ऐसे ही वीडियोस रेगुलरली देख के नोट्स बनाता रहेगा, तो मैं इस बात को गारंटी से बोल रहा हूँ कि मार्केट में ऐसी कोई बुक नहीं होगी जो इसके इक्विवेलेंट हो जाए, ठीक है। तो बस ये आप पे डिपेंड करता है कि आप चीज़ कितने अच्छे से, मतलब मैं यार मैं इतना इम्प्रेस हूँ इस, इस बच्चे से, इतना खुश हूँ, मतलब मेरी आत्मा, मतलब दिल कहता हूँ ना गार्डन गार्डन, वो सच में हो गया। जैसे मैंने कल बताया था, जो भी क्वेश्चन मैंने कल बताए उसने सारे क्वेश्चन लिखे। तो यही आपसे कह रहा हूँ भाई, नोट्स बनाना शुरू कर दो, आप कोई किताब मत खरीदो, ठीक है। मैं आपको, मैं गारंटी इस चीज़ की ले रहा हूँ कि आप कुछ दिन मेरे टाइम स्पेंड करो मेरे साथ, फिर उसके बाद आप कहना कि सर मार्केट में उस नाम का प्रैक्टिस सेट आता है, उसमें उस पेज पर वो क्वेश्चन है, वो आपके वीडियो में नहीं है। अगर ऐसा आप कह दो तो मैं वीडियोस बनाना बंद कर दूं। यार मैं ये बात चैलेंज से कह रहा हूं, मैं हर प्रैक्टिस सेट, हर वेबसाइट, मतलब मैं कुछ नहीं छोड़ूंगा जो आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। बस आप मेहनत करना सीख लो, आप चीज़ों को लिखना शुरू करो। अब इसकी ये किताब होगी, जब ये, अ, पढ़ के जब बाद में रिवीजन करेगा तो ये कुछ दिन में, 2-3 दिन में पूरी चीज़ें रिवाइज कर लेगा प्रॉपरली और इनको एग्जाम में परफॉर्म कर पाएगा। तो आपको अगर परफॉर्मर बनना है, लॉन्ग लास्टिंग परफॉर्म करना है, ठीक है, तो चीज़ों को लिखना शुरू कर दो। और बाकी मैं वीडियोज़ की लेंथ बढ़ा दूंगा गाइज, मैं बहुत जल्द 10-10, अगर आप इस वीडियो पे 1000 लाइक कर देते हो, जो अभी तक मेरे किसी वीडियो पे नहीं हो पाते हैं इनिशियली, तो मैं आपसे प्रॉमिस कर रहा हूँ कि नंबर ऑफ क्वेश्चंस सीधा 10 कर दूंगा। अभी 5 होते हैं तो नंबर ऑफ कहने को रिटर्न में 5 होते हैं, लेकिन होते तो वो 10 ही है, लेकिन अब रिटर्न में 10 क्वेश्चन इंक्लूड कर लिया करूँगा। तो अगर आप इस वीडियो को 1000 लाइक पहुँचा दे, देते हो।